नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है बीटीएस ब्रदर एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय में शिक्षा, this is Amin from BTS brother. तो दोस्तों, इसमें हम लोग बिहार फायरमैन का जो एग्जाम होने वाला है उसका यह सेट नंबर छः देखने वाले हैं। इससे पहले पाँच सेट बन चुका है, जाकर इसका डिस्क्रिप्शन या प्ले लिस्ट में जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है, प्रसिद्ध है कैटन टावर किस देश में स्थित है? तो प्रसिद्ध कैटन टावर कहाँ स्थित है? एक का आपका करेक्ट आंसर दोस्तों ये हो जाएगा। तो एक का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा चीन में है। यानी प्रसिद्ध कैंटन टावर किस देश में है? तो चीन में है, जो 2009 से लेकर 2011 तक यह शीर्ष स्थान पर है। यानी सबसे ऊंचा टावर जो था 2011 से लेकर दो हज़ार, सॉरी, 2009 से लेकर 2011 तक इस टावर को जो है नंबर वन पर रखा गया था कैंटर टावर को। और इस समय जो है टोक्यो स्काईट्री जो टावर है नंबर वन पर है। और इमारत में दोस्तों बुर्ज खलीफा जो सऊदी सऊदी अरब अमीरात में है तो उसको रखा गया है शीर्ष स्थान पर। यानी मीनार में आ जाए तो बुर्ज खलीफा और टावर में आ जाए तो टोक्यो स्काईट्री इस समय हो चुका है। लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है प्रसिद्ध है कैंटन टावर किस देश में स्थित है? तो यह है चीन में। एक का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। दो नंबर देखिए, कह रहा है वर्तमान में प्रचलित भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो यह दोस्तों दो का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, पिंगली वेंकैया द्वारा तैयार किया गया था। पिंगली वेंकैया का जन्म दोस्तों दो अगस्त अठारह सौ छिहत्तर को हुई थी और इनकी मृत्यु जो हुई थी चार जुलाई उन्नीस सौ तिरसठ को हुई थी। इसको भी ध्यान में रखिएगा। जन्म जो अठारह सौ छिहत्तर में, मृत्यु उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी। यह कहाँ के रहने वाले थे? आंध्र प्रदेश के रहने वाले थे। यह कृषि वैज्ञानिक थे। पिंगली वेंकैया जो थे कृषि वैज्ञानिक थे। चलिए अगला क्वेश्चन तीन नंबर देखिए, कह रहा है निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना पकाने के लिए किया जाता है? तो आप लोग जानते होंगे एलपीजी गैस, यानी द्रवित पेट्रोलियम गैस, यानी liquefied petroleum gas. Correct answer आपका सी हो जाएगा। इसमें दोस्तों प्रोपेन जो है पंचानवे परसेंट और ब्यूटेन पाँच परसेंट मिक्स होता है इस गैस में। यानी एलपीजी में अगर पूछा जाए तो प्रोपेन कितना होता है तो पंचानवे परसेंट, ब्यूटेन कितना होता है पाँच परसेंट होता है। जो हाइड्रोकार्बन का यह मिश्रण होता है प्रोपेन एवं ब्यूटेन। एक और दोस्तों इसे क्वेश्चन पूछता है कि इस, इसके रिसाव के लिए कौन सी गैस इसमें मिलाया जाता है, क्योंकि यह प्रोटीन और ब्यूटेन जो गंधहीन होता है, इसमें कोई गंध नहीं होता है। इसके इसीलिए इसके रिसाव के लिए एक गंध वाली जो है गैस का उपयोग इसमें किया जाता है, जिसका नाम है मिथाइल मरकैप्टन। इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, मिथाइल मरकैप्टन होता है जो सल्फर युक्त मिश्रण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर देखिए कह रहा है श्रवण बेलागोला कहाँ स्थित है? तो यह जानते ही होंगे आप लोग, कर्नाटक में स्थित है। चार का आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। श्रवण बेलागोला कहाँ स्थित है? यानी कर्नाटक में है, यानी जिसे हम लोग यह कर्नाटक जो है हासन जिले में स्थित है। कर्नाटक के हासन जिले में श्रवण बेलागोला स्थित है। इसी इसी श्रवण बेला के गुफा में जो है चंद्रगुप्त मौर्य अपना अंतिम दिन बिताए थे, वहीं पर उनकी मृत्यु हो गई थी। और एक और दोस्तों इसे पूछता है कि बेल यानी इसमें जो है बेल का अर्थ क्या होता है? तो बेल का अर्थ होता है श्वेत और गोला का अर्थ होता है सरोवर, यानी श्वेत सरोवर इसे कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पांच नंबर देखिए कह रहा है भूकंप आने का कारण क्या है? तो भूकंप आने का कारण जो होता है दोस्तों पृथ्वी के विवर्तनिक प्लेटों में, यानी टेक टेक्टोनिक, यानी करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा। पृथ्वी की जो अंदर प्लेटों में खिसकाव के कारण होती है। पाँच का आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। छः नंबर देखिए कह रहा है, यहाँ पर देखिए छः का पूछ रहा है दोस्तों, छः यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन को देखिए इधर ये नहीं है, यहाँ से देखिएगा छः नंबर जी सेट सोलह क्या है? तो जी सेट सोलह जो है दोस्तों यह एक प्रकार का संचार उपग्रह है। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर देखिए, आठ कह रहा है कि एक विंडोज कीबोर्ड पर कौन सा बटन के सिवाय चल रहे प्रोग्राम के सहायता पृष्ठ हेल्प पेज को खोलता है? तो यह जो दोस्तों आठ का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा एफ आई, यानी करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन नौ नंबर देखिए कह रहा है क्लाउड कंप्यूटरिंग क्या है? तो नौ का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा सर्विस है। क्लाउड कंप्यूटरिंग क्या है? यह एक प्रकार का सर्विस है। करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। दस नंबर देखिए कह रहा है अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है? तो यह आप लोग जानते होंगे अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर, यानी दस का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। त्रिपुरा की राजधानी कहाँ है? तो अगरतला, ए नंबर यह हो जाएगा। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला। मेघालय की राजधानी शिलोंग, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर, असम की राजधानी दिसपुर। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, कह रहा है किस वर्ष में भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी की थी? तो यहाँ पर मेजबानी की बात कर रहा है दोस्तों, तो भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों की मेज मेजबानी ग्यारह का आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, 2010 में किए थे, यानी करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर देखिए, कह रहा है स्वतंत्र भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? यहाँ पर देखिए दोस्तों स्वतंत्र भारत की बात कर रहा है, तो स्वतंत्र भारत के जो है पहली महिला अध्यक्ष इंदिरा गांधी बनी थी, यानी करेक्ट आंसर आपका डी हो डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन तेरह नंबर देखिए, तेरह नंबर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चेचक किस वायरस के कारण होता है? तो वेरिसेला वायरस के कारण होता है, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। चेचक की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो सॉरी चेचक के टीके की खोज किसके द्वारा? तो एडवर्ड जेनर के द्वारा। इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछता है कि एडवर्ड किसके द्वारा चेचक की टीका की खोज किया गया था? तो एडवर्ड जेनर के द्वारा। कब किया गया था? तो सत्रह सौ छियानवे में किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन चौदह नंबर देखिए, कह रहा है बांग्लादेश के मोहम्मद यूनुस को उनके किस योगदान के लिए 2006 में नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था? तो यह दोस्तों नोबेल शांति पुरस्कार जो दिया गया था चौदह का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, आर्थिक एवं सामाजिक विकास की दिशा में उनके प्रयासों के लिए जो है 2006 में नोबेल की शांति पुरस्कार दिया गया था। किनको दिया गया था? जो बांग्लादेश के रहने वाले थे मोहम्मद यूनुस। चलिए अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर देखिए, अगर हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। देखिए दोस्तों आप लोगों का एग्जाम अभी तो नोटिस लेकिन जो है न्यूज़ पर आ रहा है कि आप लोगों का एग्जाम जनवरी में जो है होना संभव है, क्योंकि देखिए दरोगा का एग्जाम 26 को है, तो उसके बाद दूसरा सी सी एस बी सी जो बोर्ड लेता है उसके बाद वो कोई एग्जाम कंडक्ट नहीं किया है, उसके बाद फायरमैन ही है, तो फायरमैन का पूरी पूरा आशा बन रहा है कि फायरमैन का एग्जाम इसके बाद होने वाला है, जनवरी में होने वाला तय है, यानी होगा, संभव है कि पूरी तरह हो, होगा तो होगा। पंद्रह नंबर देखिए कह रहा है भारत और पाकिस्तान के बीच विराम रेखा को नियंत्रण रेखा यानी जिसे हम लोग एल ओ सी में परिवर्तित कब किया गया? पहले जो नाम था विराम रेखा था, उसको बाद में चल के नियंत्रण रेखा नाम कर दिया गया, जिसे एल ओ सी कहते हैं। यह कब परिवर्तित किया गया था? तो यह जो किया गया था यानी उन्नीस सौ इकहत्तर में जब पाकिस्तान इंडिया का युद्ध हुआ उसके एक साल बाद यानी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में किया गया था, यानी करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। इससे क्वेश्चन दोस्तों एक और पूछा जाता है कि यह जो है विराम रेखा कब खींचा गया था? तो विराम रेखा अगर पूछा जाए तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत पाकिस्तान अलग हुआ था उस समय कितने किलोमीटर का है? 740 किलोमीटर का है। यह 740 किलोमीटर तक का खींचा गया था, यानी भारत पाकिस्तान जब हुआ था अलग उन्नीस सौ सैंतालीस में, इसी का नाम बदलकर नियंत्रण रेखा कर दिया गया है, यानी एलओसी। यह जो है कब किया गया? उन्नीस सौ इकहत्तर भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद उन्नीस सौ एक साल बाद यानी उन्नीस सौ बहत्तर में कर दिया गया। शिमला समझौता, जिसे हम लोग शिमला समझौता कहते हैं। अगर पूछा जाए कि शिमला समझौता कब हुआ तो इसको भी आप लोग ये भी कीजिए, यानी उन्नीस सौ बहत्तर में शिमला समझौता हुआ था। और दोस्तों जो इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच यानी हस्ताक्षर से हुआ था शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर को, तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को। चलिए अगला क्वेश्चन सोलह नंबर देखिए कह रहा है वायु प्रदूषण के संदर्भ में पीएम का क्या तात्पर्य है। देखिए दोस्तों यह पीएम नहीं है, प्रधानमंत्री नहीं है, यहाँ वायु प्रदूषण के संदर्भ में बोल रहा है। पीएम का तात्पर्य क्या है? तो पार्टिकुलर मैटर, यानी करेक्ट आंसर आपका सोलह का सी हो जाएगा, कणिकीय पदार्थ। चलिए अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर देखिए दोस्तों, इसमें हम लोग टोटल पचास क्वेश्चन देखने वाले हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें देखेंगे, थोड़ा समय लग सकता है तो इसको आप लोग जरूर देखिएगा। सत्रह नंबर देखिएगा, कीमोथेरेपी किस रोग के उपचार के लिए किया जाता है? तो कीमोथेरेपी जो कैंसर के उपचार में किया जाता है, करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अट्ठारह नंबर देखिए कह रहा है पास की दूर की वस्तुओं को देखने के लिए मानव आंखों की अनुकूलन की विशेषता को क्या कहते हैं? तो अनुकूलन की विशेषता को जो सामंजस्य यानी एकोमोडेशन कहते हैं, करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। उन्नीस नंबर देखिए कह रहा है नींबू सॉरी निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट नहीं है? यहाँ पर कह रहा है प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट नहीं है, तो शिमला मिर्च नहीं है, नींबू, आलू और टमाटर यह प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट है। इसका देखिए कलर जो है बदल जाता है, लेकिन शिमला मिर्च का कलर नहीं बदलता है। बीस नंबर देखिए कह रहा है ऑडियो हेडफोन की सबसे पहली जोड़ी उन्नीस सौ दस में डैश के द्वारा बनाई गई थी। तो यह जो बनाई गई थी बीस का आपका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, नथानियल बाल्डविन के द्वारा बनाया गया था। ऑडियो हेडफोन की सबसे पहली जोड़ी यानी ऑडियो और हेडफोन दोनों को एक साथ मिक्स करके यह जोड़ी उन्नीस सौ दस में बनाई गई थी। किसके द्वारा बनाया गया था? नथानियल बाल्डविन के द्वारा। और हेम्फ्री डेवी आप लोग जानते हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है, तो सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? तो हेम्फ्री डेवी द्वारा किया गया था। इन्होंने sodium, potassium, calcium, magnesium, barium और बोरॉन का भी खोज किया था। माइकल फैराडे द्वारा जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किया गया था, करेक्ट आंसर माइकल फैराडे का हो जाएगा, लेकिन बीस का आपका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीस नंबर का है, शोर के किस स्तर से ऊपर का शोर कान में दर्द एवं क्षति के कारण होता है? तो यह लगभग आपको इक्कीस का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, लगभग 130 डेसीमिसल डेसीबल से ऊपर हो जाएगा तो कान में दर्द और क्षति होने लगता है। बाईस नंबर देखिए कह रहा है सांडों को वंश में करने के खेल, यानी सांडों को बस में यहाँ पर कर रहा है, बस में खे करने का खेल जो जिसे हम लोग जलीकट्टू कहते हैं, किस राज्य में प्रसिद्ध है? तो बाईस का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, तमिलनाडु में जलीकट्टू। यह एक खेल है जिसमें सांड को खुला छोड़ दिया जाता है और वह बहुत ही मरखा होता है लोग सांड, उसको क्या किया जाता है, उसको बस में करने के लिए दो तीन आदमी या चार पाँच जितना हो उसको बस में करने के लिए जाता है लोग, उसी को जल्लीकट्टू कहते हैं। यह खेल है। तेईस नंबर देखिए एम एस ऑफिस एक डैश है, तो एम एस ऑफिस जो है तेईस का आपका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। एम एस ऑफिस क्या है, एक वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। चौबीस देखिए कह रहा है एक रुपये के नोट पर सिक्के हस्ताक्षर होते हैं, यानी यहाँ पर एक रुपये के नोट कह रहा है दोस्तों, तो एक रुपये के नोट पर दोस्तों हस्ताक्षर जो होता है केंद्रीय वित्त सचिव का होता है, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। और बाकी जो नोट होता है उस पर जो है भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का होता है। चलिए अगला क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन देखते हैं। अगर हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर मिलती रहेगी। इसके बाद पच्चीस क्वेश्चन और देखने वाले हैं। यहाँ पर कह रहा है किस नदी को दक्षिणी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी दक्षिण के गंगा यानी साउथ इंडियन में जो साउथ इंडिया दक्षिण साइड में जो इंडिया है, जो तमिलनाडु केरल ये सब है, वहाँ पर जो है दक्षिणी गंगा यानी गंगा के नाम से कौन से नदी को जाना जाता है, तो पच्चीस का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, गोदावरी को जाना जाता है। और दोस्तों यह जो है गोदावरी नदी जो है दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है। दक्षिण भारत की अगर सबसे बड़ी नदी गोदावरी नदी है, इस लगभग चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है इसकी लंबाई। इसकी सहायक नदी जो है गोदावरी की अगर सहायक नदी की बात करें तो प्राणहिता, इंद्रावती और मंजीरा है। और एक और दोस्तों क्वेश्चन ये यानी कावेरी से पूछता है कि कावेरी की लंबाई कितनी है, तो यह दोस्तों आठ सौ किलोमीटर कावेरी की लंबाई है। ये भी जो है दक्षिण भारत में ही है, जिसकी सहायक नदी सिसमा, हिमावती, मंजीरा है। यह जो है एक और दोस्तों इससे क्वेश्चन बहुत अच्छा बनता है कि तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच जो है जल विवाद कौन सा है, तो यही कावेरी नदी पर जो है जल विवाद होता है तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच, जिसे हम लोग कावेरी जल विवाद के नाम से भी जानते हैं। छब्बीस नंबर देखिए निम्न में से कौन विद्युत का सुचालक है। यहाँ पर सुचालक की बात कर रहा है तो सब छब्बीस का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, कॉपर जो है सुचालक है, विद्युत का सुचालक। चलिए अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर पर, भारतीय मुद्रा नोटों के छपाई के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री है, तो यह जो है कपास एवं सत्ताईस का आपका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, कपास एवं कपास के लते का किया जाता है। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अट्ठाईस नंबर देखिए कह रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह को किस वर्ष में फांसी दी गई थी? तो यह दोस्तों तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दिया गया था भगत सिंह की फांसी। भगत सिंह के साथ साथ इनके दोस्त जो थे सुखदेव, राजगुरु, इनको भी फांसी दिया गया था उन्नीस सौ इकतीस को। यह जो है सात बज के तैंतीस मिनट पर इनका फांसी दिया गया। ये भी क्वेश्चन पूछता है कितने मिनट, कितना बजे दिया गया था? सात बज के तैंतीस मिनट के लाहौर के सेंट्रल जेल में दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। उनतीस देखिए पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो यह जो है विद्युत अपघटन कहते हैं। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर सिर्फ टिक लगाने का काम नहीं होता है, क्वेश्चन को कहाँ से क्वेश्चन, एक क्वेश्चन में कितना क्वेश्चन जो है आप लोगों को कोशिश करते हैं कि दिया जाए, एक ही क्वेश्चन में कितना क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। तो थोड़ा लंबा वीडियो हो जाएगा तो परेशान मत होइएगा। तीस नंबर देखिए कह रहा है भारतीय करेंसी नोटों के पिछले भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती है? तो यह जो होती है यहाँ पर पिछले भाग पर भाषाएं मुद्रित होती है, भाषाएं मुद्रित यानी पंद्रह भाषा में। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। अगर वहीं पूछा जाए कि पिछले भागों में कितनी जो है पाँच सौ के पाँच सौ लिखे होते हैं तो पंद्रह भाषाएं में लिखे होते हैं और एक दो जो है डिजिट में हिंदी और इंग्लिश में लिखे होते हैं, यानी सत्रह हो जाता है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ भाषा पूछ रहा है तो भाषा पूछ रहा है तो पंद्रह भाषाएं में लिखी जाती है और लिखी होती है। इकतीस नंबर पर है the global headquarter of international space university कहाँ है? तो यह जो है इकतीस का आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, फ्रांस में है। चलिए अगला क्वेश्चन बत्तीस जगह पैथोलॉजी में क्या चीज़ का मतलब यहाँ पर कह रहा है पैथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो प्लांट्स का। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा इसका बत्तीस का। अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर देखिए कह रहा है पुस्तक अग्नि की उड़ान के लेखक कौन है? तो यह जो है अपने जीवन यानी अपने ही जीवनी अब्दुल कलाम आज़ाद द्वारा अग्नि की उड़ान जो है यह लिखा गया है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, यानी अग्नि की उड़ान किसके द्वारा लिखा गया है? तो अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा लिखा गया है। एक और दोस्तों इसे पूछा जाता है कि मिसाइल मैन किसे कहते हैं? तो मिसाइल मैन अब्दुल कलाम आज़ाद को कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चौंतीस नंबर देखिए कह रहा है भारत में स्थापित पहले बैंक का नाम क्या है? तो पहले बैंक का नाम जो था बैंक ऑफ हिंदुस्तान था। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। भारत में स्थापित जो सत्रह सौ सत्तर में स्थापित किया गया था, इसी को दोस्तों एक अप्रैल उन्नीस सौ सॉरी एक अप्रैल उन्नीस सौ नौ। यहाँ पर पूछ रहा है कि भारत में स्थापित पहले बैंक का नाम क्या था, तो बैंक ऑफ हिंदुस्तान जो 1770 में इस ईस्वी में किया गया था। और पूछा जाए कि सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन है, तो भारतीय स्टेट बैंक है। इस समय वर्तमान में जो सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है, तो भारतीय सॉरी रिजर्व बैंक नहीं, यहाँ पर क्या होगा भारतीय स्टेट बैंक, करेक्ट आंसर आपका इसमें डी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर भारत में स्थापित पहले बैंक का नाम बैंक ऑफ हिंदुस्तान। अगर पूछा जाए सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक तो भारतीय स्टेट बैंक। इंपीरियल बैंक का नाम बाद में बदलकर क्या कर दिया गया, तो भारतीय स्टेट बैंक कर दिया गया। और एक और दोस्तों, यह जो है उन्नीस सौ चौंतीस के प्रावधान के बाद उन्नीस सौ पैंतीस में जो है भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी, जो बाद में चलकर उन्नीस सौ यह जो है भारतीय रिजर्व पहले कलकत्ता में किया गया था, उसके बाद इसको स्थानांतरित करके मुंबई में कर दिया गया उन्नीस सौ सैंतीस में। उसके बाद क्या कर दिया गया इसमें जो है उन्नीस सौ उनचास में इसका एकीकरण करके इसको कह दिया गया कि भारतीय रिजर्व बैंक जो होगा यह भारतीय सरकार के अधीन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पैंतीस नंबर देख कर रहा है, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन किससे संबंधित है, तो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन जो है पैंतीस का आपका करेक्ट आंसर भी हो जाएगा समुद्री प्रदूषण से। वनों की कटाई, तो वनों की कटाई के कारण क्या होती है, सॉरी निम्नलिखित में से कौन सा एक ब्लीचिंग एजेंट नहीं है, तो यहाँ पर ब्लीचिंग एजेंट नहीं के बात कर रहा है, छत्तीस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, हाइड्रोजन सल्फाइड नहीं है। बाकी जो है sodium hydro hypochlorite, calcium hypochlorite और हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है ब्लीचिंग एजेंट है। सैंतीस नंबर देखिए कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतरिक्ष आधारित संवर्धन प्रणाली है, तो अंतरिक्ष आधारित संवर्धन प्रणाली जो है सैंतीस का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी गगन है। चलिए अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर, क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन से देश द्वारा किया जाना निश्चित हुआ है, यह जो है करंट अफेयर्स है। तो यह जो है अड़तीस का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा भारत में होगा। 2023 में जो है विश्व कप यानी फिफ्टी फिफ्टी का विश्व कप कहाँ होगा, भारत में होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन उनतालीस नंबर देखिए कह रहा है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन A S C I I के बारे में सत्य है, तो यहाँ पर सत्य पूछ रहा है, उनतालीस का आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, एक अक्षर अकॉर्डिंग की स्कीम है यह। चालीस देखिए कह रहा है रुपए का चिन्ह आ यानी रुपए जो है रुपए का चिन्ह है, तो यह एक रोमन एवं देव, देवनागरी अक्षरों का एक संयोजन है, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इकतालीस नंबर देखिए कह रहा है सचिन तेंदुलकर ने उन्नीस सौ नवासी में टेस्ट करियर की शुरुआत कहाँ से की थी, तो टेस्ट करियर की शुरुआत दोस्तों ये कराची और पा, मानी पाकिस्तान में कराची में जो हुई थी टेस्ट सीरीज, उसी से शुरुआत किया था, कराची पाकिस्तान।
करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। बयालीस नंबर देखिए पैर, पैरासीटामोल नामक दवा है, तो यह जो है पैरासीटामोल यह एक ज्वरनाशक यानी बुखार में काम आता है, एंटीबायोटिक है। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, ज्वरनाशक पैरासीटामोल। बयालीस का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा पैरासीटामोल। सॉरी दोस्तों, बयालीस का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, दर्दनाशक एवं ज्वरनाशक, यह दोनों में काम आता है, ज्वरनाशक में भी और दर्दनाशक में भी काम आता है। तो बयालीस का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। तैंतालीस देखिए कह रहा है धर्मनिरपेक्षता का अभिप्राय है, तो धर्मनिरपेक्षता का अभिप्राय जो है दोस्तों तैंतालीस का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, धर्म एवं उपा उपासना की स्वतंत्रता होनी चाहिए। धर्मनिरपेक्षता मतलब कि धर्म और उपासना, सबके धर्म और उपासना की स्वतंत्रता होनी चाहिए। चौवालीस देखिए, विंडोज कीबोर्ड की कौन सी कुंजी अधिकांश ब्राउजरों को फुल स्क्रीन मोड पर लाने के लिए सेट की गई है? तो यह जो है एफ ट्वेंटी वन की गई है। करेक्ट आंसर चौवालीस का सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। पैंतालीस देखिए, केंद्र सरकार द्वारा शुरू किए गए गंगा एक्शन प्लान का लक्ष्य क्या है? तो यह जो है गंगा एक्शन प्लान का लक्ष्य जो है गंगा नदी में प्रदूषण कम करना है। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। यह शुरुआत गंगा एक्शन प्लान कब शुरू किया गया था? तो उन्नीस सौ पचासी में किया गया था शुरू। एक और दोस्तों इससे क्वेश्चन पूछता है कि नमामि गंगे कब शुरू किया गया था? तो नमामि गंगे जो है 2015 में किया गया था। ये भी जो है गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने के लिए यह भी योजना चलाई गई थी नमामि गंगे, जो 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया था और जिसमें जैव विविधता और नदी बेसिन का विकास के लिए। एक और दोस्तों क्वेश्चन यह पहले कराए भी हैं कि जल दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल को मनाया जाता है। और जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मई को मनाया जाता है। यानी जल से शुरू कीजिएगा और एक एक महीना ऐड करते चलिएगा, यानी जल दिवस 22 मार्च, एक महीना और ऐड कर दीजिए 22 अप्रैल हो जाएगा। तो पृथ्वी दिवस एक महीना और ऐड कर दीजिए 22 मई, तो जैव विविधता दिवस। इस क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन हर एग्जाम में रहता है, तो इसको आप लोग जरूर देखिएगा। सैंतालीस नंबर कर रहा है हवा में नाइट्रोजन लगभग कितने प्रतिशत है? तो हवा में नाइट्रोजन आप लोग जानते हैं सबसे ज़्यादा अगर वायुमंडल में जो है गैस है, कौन सी गैस है? नाइट्रोजन गैस है, कितनी प्रतिशत है? तो अठहत्तर प्रतिशत। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। अगर पूछा जाए कि ऑक्सीजन कितना प्रतिशत है तो इक्कीस से लगभग बाईस प्रतिशत पाया जाता है ऑक्सीजन। अगर वही बात किया जाए सी ओ टू गैस कितना प्रतिशत वायुमंडल में है तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत वायुमंडल में है। अगर पूछा जाए आर्गन कितना प्रतिशत है तो जीरो पॉइंट नौ सात प्रतिशत आर्गन है। और अन्य में कितना है तो जीरो पॉइंट जीरो फोर प्रतिशत अन्य, जिसमें धूल कण आ जाता है।
अड़तालीस नंबर देखिए कह रहा है, देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन को कितना तोड़ मरोड़ को इसमें हम बता रहे हैं। सिर्फ टिक लगाना होता तो पाँच मिनट से दस मिनट में ही खत्म हो जाता पचास क्वेश्चन, तो टिक लगाने से क्या फ़ायदा जब तक क्वेश्चन समझ में नहीं आए। अड़तालीस नंबर देखिए, उन्नीस सौ बहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता पर हस्ताक्षर इनमें से कहाँ पर किया गया था? तो यह जो है अड़तालीस का करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, बारसकोट में किया गया था, बारसकोट में किया गया था हस्ताक्षर। शिमला समझौता कब हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में, जब उन्नीस सौ इकहत्तर में जो है युद्ध हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच, उसके बाद शिमला समझौता किया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में, जिसमें विराम रेखा पहले जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में जब इंडिया पाकिस्तान अलग हुआ था तो विराम रेखा इसको कहते हैं, जो सात सौ चालीस किलोमीटर तक खींचा गया था। बाद में शिमला समझौता के बाद इसको नाम रख दिया गया नियंत्रण रेखा, जिसे एल ओ सी कहते हैं, यानी उन्नीस सौ बहत्तर में रखा गया। या कहाँ रखा गया? तो बारसकोट में इसका जो है इंदिरा गांधी और भुट्टो द्वारा यह बैठक में हस्ताक्षर हुई थी। उनचास नंबर देखिए कह रहा है मानव की छोटी और बड़ी आंत में सबसे कौन सी अधिक लंबी होती है, यानी सबसे लंबी ग्रंथि कौन सी होती है? तो यह जो छोटी आंत यानी बड़ी आंत और छोटी आंत में जो है दोस्तों छोटी आंत सबसे लंबी होती है। अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है तो छोटी आंत भी बोलती है, यानी करेक्ट आंसर ये हो जाएगा उनचास का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पचास नंबर, यह क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है। सबसे पहले ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो देखिए इसको हम कैसे तोड़ते हैं इसको, इस क्वेश्चन को। तो सबसे पहले ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो यह जो किया गया था ग्रीस में किया गया था, जो यूनान की राजधानी एथेंस में है। एथेंस का नाम ही ग्रीस कहा जाता है। तो कहाँ है यूनान की राजधानी? एथेंस को अगर ग्रीस नहीं रहे तो एथेंस दिया जाता। तो सबसे पहले खेल का आयोजन, ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ किया गया था? ग्रीस यानी यूनान की राजधानी। कब किया गया था? तो छः अप्रैल अठारह सौ छियानवे से लेकर पंद्रह अप्रैल अठारह सौ छियानवे तक हुई थी इसका आयोजन। इसमें लगभग दो सौ से अधिक देशों ने भाग लिया था। यह जो दोस्तों एक और क्वेश्चन बनता है कि ओलंपिक खेल का आयोजन कितने वर्ष बाद होता है? तो हर चार वर्ष बाद यानी यह जो है खेल आयोजन होता है। और दोस्तों इस 2020 में जो है ओलंपिक खेल कहाँ आयोजन किया गया था? तो टोक्यो जापान में किया गया था। 2020 में टोक्यो जापान जो है जापान में किया गया था। और अगला जो है ओलंपिक खेल 2024 में होगा, जो 26 जुलाई से लेकर 11 अगस्त तक के इसका कार्यकाल रहेगा, यानी जो 2024 में यह कहाँ होगा? फ्रांस के राजधानी, यह भी पेरिस में होगा। 2020 में भी जापान में हुआ था, जो टोक्यो में हुआ था, और 2024 में जो होने वाला है फ्रांस के राजधानी पेरिस में होने वाला है। अगर पूछा जाए दोस्तों कि ओलंपिक खेल की जन्मदाता किसे कहते हैं, तो पियरे फ्रेंडे और बर्नार्डो कार्बो कोर्बोरेटिन को कहा जाता है। तो कैसा लगा वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।